नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन किसान। मैं हूं मोनालिसा। स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम वाद संवाद में, एक ऐसा कार्यक्रम जिसमें हम खेती किसानी से जुड़े किसी गंभीर मुद्दे को मंथन के जरिए दिशा देने की कोशिश करते हैं। ये तथ्य है कि जैसे जैसे खेती में मशीनों का उपयोग बढ़ा है, वैसे वैसे प्रति हेक्टेयर उपज भी बढ़ी है। पर मशीनों के साथ उपज ही नहीं बढ़ती है, इसके साथ दुर्घटनाओं का खतरा भी बढ़ता है। ऐसे में मशीनों का सुरक्षित उपयोग या फिर सुरक्षित मशीनों का उपयोग सबसे बड़ी जरूरत है। सवाल ये है कि मशीनें जरूरी हैं, पर वे क्यों मुसीबत बन जाती है? इसी पर आज हम करेंगे वाद संवाद। तो क्यों मशीनें बनती मुसीबत? सवाल ये भी है कि मशीनों से आहत होने वाले किसानों और खेतीहर मजदूरों को किन मुसीबतों से जूझना पड़ता है? क्या मौजूदा कानून उनके हितों की हिफाजत के लिए काफी है? मशीनों को सुरक्षित बनाने की दिशा में क्या हो रहा है? इन पहलुओं पर चर्चा के लिए हमारे साथ हैं विभिन्न हिस्सों से आए किसान और भुक्तभोगी जो इस पीड़ा से रूबरू हैं। आप सभी का इस कार्यक्रम में स्वागत है। इनकी पीड़ा से जुड़ने और तो क्यों मशीनें बनती मुसीबत, इस सवाल को साधने के लिए हमारे साथ हैं केंद्रीय कृषि अभियांत्रिकी संस्थान भोपाल के कृषि यांत्रिकीकरण प्रभाग अध्यक्ष डॉक्टर प्रेम शंकर तिवारी, भारतीय कृषक समाज के अध्यक्ष डॉक्टर कृष्णवीर चौधरी, अखिल भारतीय किसान सभा के राष्ट्रीय सचिव श्री एन के शुक्ल और किसान नेता कर्मवीर जी। आप सभी का दूरदर्शन किसान के इस खास कार्यक्रम वाद संवाद में स्वागत है। तो क्यों मशीनें बनती मुसीबत, इस सच को समझने के लिए हम चलते हैं हमारे साथ बैठे पीड़ित किसानों के पास। मैं सबसे पहले आपके पास आना चाहूंगी। आ, क्या नाम है आपका और कहां से आए हैं?
मेरा नाम तेजवीर है और मैं बनखंडे से आया हूँ।
जी। जी तेजवीर जी, हमें ये बताएं कि क्या आपकी आप बीती है, किस यंत्र का आप इस्तेमाल कर रहे थे और कैसे आप दुर्घटना के शिकार हुए हैं?
नाक काटनी मशीन में गहरा लगा दिया था, उसमें बाजू आई।
जी, और उसके बाद क्या हुआ?
उसमें
क्या मुआवजे के लिए आपने कोई कोशिश की, मुआवजा मिल पाया आपको?
कोई मुआवजा नहीं मिल पाया, ना इलाज करवाया गवर्नमेंट ने।
अच्छा,
हाँ, कोई भी मदद नहीं मिल पाई गवर्नमेंट से।
हम्म, आपने आ, किसे आ, किसके पास आप गए, अपनी बात आपने बताई?
हम इलाज कराया जी यहाँ हापुड़ खान डॉक्टर के यहाँ बाजू का इलाज कराया, प्राइवेट इलाज अपना।
जी जी, ठीक है, बिल्कुल। तो ये बहुत ही दुखद स्थिति है, बैठ जाएं कि आ, इस दुर्घटना का शिकार हुए, आप बैठ जाइए, और इसके साथ ही आ, कोई इस तरह से मदद भी नहीं मिल पाई। आपसे भी मैं जानना चाहूंगी।
हाजीपुर के रहने वाले हम और जो मशीन में कटा यार काटती हुई चारा वो काटा ऐसे चारा।
हम्म, अच्छा, चारा काटते वक्त आपका हाथ उसमें आ गया।
हाँ जी हाँ।
जी, क्या आपको भी मुआवजा मिल पाया?
हाँ नहीं कुछ नहीं।
नहीं मिल पाया। और इलाज के लिए कोई मदद?
हाँ इलाज मेरा यहाँ हुआ प्रदीप डॉक्टर के।
जी जी बिल्कुल, बहुत ही दुखद ये परिस्थिति है जिस तरह से इस तरह की दुर्घटनाएं पेश आती है। इस चर्चा को मैं चाहूंगी कि आगे बढ़ाऊं तो आप सबने भी देखा कि किस तरह से जो हमारा अन्नदाता है उसे हमारे भरण पोषण के लिए किन किन पीड़ाओं से गुजरना पड़ता है। तो क्यों मशीनें बनती मुसीबत, इस विषय पर हम चर्चा को आगे बढ़ाएं उससे पहले आइए देखते हैं ये रिपोर्ट।
देश के सकल घरेलू उत्पाद में कृषि और उसके सहयोगी क्षेत्रों का योगदान करीब 14 प्रतिशत है। 1960 से 1961 में कृषि क्षेत्र में जितनी शक्ति का उपयोग होता था, उसका 14.7 फीसदी मानव श्रम से आता था। परंतु 2013 और 14 आते आते मानव श्रम की भूमिका घटकर मात्र 4.66 फीसदी रह गई है। ऐसे में कृषि में शक्ति के वैकल्पिक स्रोतों और यंत्रीकरण की आवश्यकता बढ़ती गई। उन्नीस सौ इक्यावन में देश में कृषि में शक्ति का उपयोग प्रति हेक्टेयर शून्य दशमलव दो पांच किलोवाट था, जो 2010 में एक दशमलव छह छह किलोवाट हो गया। बढ़ते यंत्रीकरण के साथ ही खेतों पर काम करने वालों के लिए जोखिम भी बढ़ गए। देश में कृषक मजदूरों की संख्या करीब 26 करोड़ 30 लाख है और इसमें 37 प्रतिशत महिलाएं हैं। ये भी पाया गया है कि देश में खेती में इस्तेमाल हो रही कुल मशीनरी को अगर संख्या में देखा जाए तो ये आंकड़ा करीब 15 करोड़ पर जा पहुंचा है। देश में इस्तेमाल हो रहे कुल ट्रैक्टरों और स्वचालित मशीनों की तादाद चौवन लाख है। ये पाया गया है कि भारतीय कृषि में होने वाली कुल दुर्घटनाओं में मशीनों के चलते 30.5 प्रतिशत और औजारों की वजह से 34.2 प्रतिशत दुर्घटनाएं होती हैं। ये अनुमान लगाया गया है कि भारत में हर साल खेती के क्षेत्र में सात लाख अस्सी हजार दुर्घटनाएं होती हैं। इस कारण पैंतालीस हजार श्रमिक हताहत होते हैं और इन दुर्घटनाओं की वजह से आर्थिक नुकसान की बात करें तो ये आंकड़ा 5,400 करोड़ रुपए तक पहुंचता है। सरल शब्दों में समझें तो खेती में रोजाना 2080 दुर्घटनाएं होती हैं, जिसमें 120 घटनाएं घातक होती हैं और इन दुर्घटनाओं की वजह से देश को रोजाना 15 करोड़ रुपए का नुकसान उठाना पड़ता है।
तो आपने पीड़ितों की व्यथा देखी और रिपोर्ट भी देखी। रोज 120 गंभीर दुर्घटनाएं और रोज 15 करोड़ रुपए का नुकसान, क्यों है ऐसा? इसे समझने की कोशिश करते हैं। केंद्रीय कृषि अभियांत्रिकी संस्थान भोपाल के कृषि यांत्रिकीकरण प्रभाग अध्यक्ष डॉक्टर प्रेमशंकर तिवारी से चर्चा की शुरुआत करते हैं। डॉक्टर तिवारी, सबसे पहले हमें बताएं कि ऐसा क्यों है, ये परिस्थितियां क्यों बनती है कि रोज 120 गंभीर दुर्घटनाएं कृषि के क्षेत्र में यंत्रों के इस्तेमाल के दौरान होती है?
ये बिल्कुल सही है कि हमारे देश में जो है कृषि में यांत्रिकीकरण बढ़ा है और ये भी बिल्कुल सही बात है कि कृषि यांत्रिकीकरण से दुर्घटनाओं की संख्या भी बढ़ी है, दिन पर दिन बढ़ती जा रही है संख्या।
जी, हम्म।
और इन कृषि यांत्रिकीकरण से दुर्घटनाओं के जो कृषि यंत्रों के कारण दुर्घटनाओं के का जो मुख्य कारण है उनमें कुछ तो मशीनों में कमी हो सकती है, मशीनों में भी कमी होती है।
हम्म।
दूसरा एक कारण हो सकता है कि मशीनों का हम सही रख रखाव नहीं करते, हमको उसकी जानकारी नहीं होती है कि इसमें क्या करना है क्या नहीं करना है।
हम्म हम्म।
तीसरा एक कारण हो सकता है कि हमारे किसान भाई ज़्यादा उनको प्रशिक्षण नहीं है कि हम किस तरह से मशीन को चलाएं जिसके कारण कोई दुर्घटना न हो, उनको इस बात की जानकारी नहीं होती है।
हम्म जी।
तो ये सब चीज़ों को अगर हम आगे बढ़ाएं, हम प्रशिक्षण दें किसानों को, मशीनों को सुरक्षित बनाएं। मशीनों को सुरक्षित बनाने के लिए हमको सबसे पहले ज़रूरत होती है कि मशीन में कमी क्या है, वो जानकारी हमें वैज्ञानिक वर्ग को किसानों से ही मिल सकती है।
हम्म हम्म। जी।
अगर किसान हमें ये बताएं कि मशीन में इस कारणवश दुर्घटना हुई है तो हम उस कारण को दूर करने की कोशिश करें।
हम्म हम्म। जी।
हमारा शुरू से ही प्रयास रहा है कि हम मशीनों को जितना सुरक्षित बनाएं कि किसानों की दुर्घटना का दुर्घटना किस, किसी भी कारणवश न हो।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, और ऐसे कैसे प्रयास चल रहे हैं इस पर भी मैं आगे आऊंगी। कर्मवीर जी, ऐसे में मैं आपको जोड़ना चाहूंगी कि जैसा उन्होंने बताया, आप भी किसानों के बीच रहते हैं तो आप बता पाएंगे कि किस तरह की परेशानियां जो है वो उनके सामने आती है।
देखिए, जिस तरीके से हरित क्रांति देश में आई, बहुत तेज़ी से पंजाब में, पश्चिम उत्तर प्रदेश में, हरियाणा में कृषि यंत्रों का बहुत तेज़ी से विस्तार हुआ है।
हम्म हम्म। हम्म। जी।
और ये तिवारी जी सही कह रहे हैं कि किसानों को इसके बारे में प्रशिक्षित, उसमें क्या कमी है, धीरे धीरे उसमें क्या क्या सुधार होना चाहिए और किसानों को इसके बारे में और जागरूक करना चाहिए भी इससे ये दुर्घटना हो सकती है, आदमी विकलांग हो जाएगा।
हम्म हम्म। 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 हम्म।
और उसके साथ बड़ी बात है कि सरकार को इसमें कोई मदद नहीं करती है।
अच्छा।
जिस तरीके से कोई मान लिया सड़क दुर्घटना होगी, गाड़ी का बीमा है, तो हम मानते हैं हर किसान का इसमें बीमा होना चाहिए और जो मजदूर, खेती मजदूर है उसका भी बीमा होना चाहिए और उसका इलाज होना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म। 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 बिल्कुल, तो सरकारी प्रयासों के बारे में मैं जानूंगी।
उधर देखिए कैमरा।
शुक्ल जी, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि आप इस पूरी परिस्थिति को किस प्रकार से देखते हैं, जो मुसीबतें किसानों को दो चार होना पड़ता है जिन मुसीबतों से यंत्रों के इस्तेमाल के दौरान।
ये जो हरित क्रांति की शुरुआत हुई वो तो उसकी आवश्यकता थी, क्योंकि देश में पैदावार की कमी थी और पैदावार की वृद्धि हुई, नया बीज आया, उसके साथ नई मशीनरी आई।
हम्म जी। हम्म।
लेकिन उसके साथ जो मशीनरी की कमियां और खूबियां दोनों होती है, पैदावार बढ़ाता है तो एक्सीडेंट के चांसेस भी रहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और उसका कारण क्या है? एक तो ये है कि आ, किसानों को जो ट्रेनिंग दी जानी चाहिए उन्हें जानकारी नहीं होती। उन्हें यही समझाया जाता है इस मशीन का इस्तेमाल करो, इससे ज़्यादा पैदावार होगा। जो पहले शुरू शुरू में एक्सटेंशन सर्विसेज था कृषि के लिए, प्रसार योजनाएं थी जहां कुछ जानकारी मिलती थी, वो अभी धीरे धीरे बंद हो गया।
हम्म।
कांग्रेस के राज में ही बंद बंद होना शुरू हुआ और अभी भी लगभग पूरा बंद हुआ। तो इसमें एक बात है। दूसरी बात है कि आम किसान और मजदूर उतना शिक्षित नहीं है, क्योंकि जो ज़्यादा शिक्षित हो जाते हैं आम तौर से उनकी बड़ी संख्या कृषि में नहीं लगती, वो बाहर चले जाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो गांव में जो किसान हैं या खेत में काम करने वाले मजदूर हैं वो ज़्यादा शिक्षित नहीं हैं या अशिक्षित भी हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनको जिस ढंग से मशीन मिलता है, जो स्थानीय जो उन्हें जो मशीन के विक्रेता है जो उनको समझाते हैं उसके हिसाब से काम करते हैं और ये एक्सीडेंट्स ज़्यादा से ज़्यादा होते हैं।
जी।
तो अब ये है कि इससे मशीन पर रोक तो नहीं लगाई जा सकती, तरक्की तो होगा ही, विस्तार होगा ही।
बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म।
आ, अब वो आ, बैलगाड़ी के ज़माने में तो लोग लौट नहीं सकते, बैल और गाय की अलग समस्या, उस पर कभी हम लोग बात कर लेंगे।
हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म।
लेकिन अभी है कि जो एक्सीडेंट होता है उसको रोकने के लिए मेरा पहला सुझाव है कि ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेनिंग सेंटर अगर पंचायत स्तर पर ना हो तो ब्लॉक स्तर पर खोला जाए और जो मशीन को इस्तेमाल करते हैं उनके लिए क्रैश कोर्स एक महीने दो महीने उनकी उनकी ट्रेनिंग हो एक।
हम्म। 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 जी। हम्म।
और दूसरी बात यह है कि ऐसे टेक्निकल स्टाफ रहें कृषि डिपार्टमेंट के जो घूम करके गांव में जहां जहां लोग मशीन का इस्तेमाल करते हैं ऑन स्पॉट उनको बताएं, चाहे वो थ्रेसर मशीन हो, दा, दाना निकालने की।
हम्म। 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 जी। बिल्कुल, तो कई बिंदुओं पर आपने चर्चा की है और इस पर विस्तार से हम इस पूरे कार्यक्रम के दौरान बात करेंगे।
हाँ जी जी।
चौधरी साहब, मैं आपसे भी जानना चाहूंगी आपकी क्या टिप्पणी है इस पर, क्योंकि जो किसान है उन पर ज्यादा से ज्यादा उत्पादन बढ़ाने का दबाव है और यंत्रों का इस्तेमाल इसमें बहुत जरूरी हो जाता है, लेकिन जो गंभीरता है वो यहाँ पर है कि वो इसकी चपेट में भी आ जाता है, दुर्घटना के शिकार हो जाते हैं। जिम्मेदारी कैसे तय हो?
मोनालिसा, वर्तमान केंद्र सरकार ने
हम्म।
इस परेशानी को और इस बड़ी कठिनाई को, क्योंकि रोजाना लगभग सवा सौ के करीब दुर्घटनाएं औसतन देश में हो रही हैं, और इसके समाधान के लिए विस्तार से बातचीत समझने के लिए केंद्र सरकार ने कृषि मंत्रालय के अधीन एक कोर ग्रुप का गठन किया है।
जी। हम्म हम्म। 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 जी।
ये जो पुराना कानून है केंद्र सरकार का, जो खतरनाक कृषि यंत्रों का उन्नीस सौ तिरासी का कानून है, कानून है, क्योंकि हरित क्रांति होने के बाद शुरुआत के बाद मशीनें शुरू की गई और मशीनों से खेती शुरू हुई तो कानून बनाया गया।
जी जी बिल्कुल। हम्म। हम्म।
लेकिन उन कानून में खामियां हैं, उसमें सुधार हो या उसमें बदलाव हो, एक बार रिव्यू 2006 में भी किया गया था।
हम्म।
अब उसको बड़े पैमाने पर पूरी तरह से विस्तार से सुधार करने के लिए या पूरी तरह से बदलाव करने के लिए, चूंकि प्रधानमंत्री जी किसानों के मुद्दे पर बहुत बारीकी से तमाम मुद्दों को देखवा रहे हैं और उन्हीं के सुझाव पे ये गठन हुआ कोर ग्रुप का।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल।
और कोर ग्रुप ने बैठक आयोजन की है, प्रदेश सरकारों से सुझाव मांगे हैं। खास तौर से इसमें मैं आपको विस्तार से तो बताना जरूर चाहूंगा क्योंकि सरकार की एक बड़ी पहल है और उसमें केंद्र सरकार के वरिष्ठ अधिकारी हैं, कृषि मंत्रालय के, आईसीआर के अधिकारी हैं, भोपाल का जो कृषि यांत्रिकी संस्थान है वहां के निर्देशक उसमें हैं, इंश्योरेंस कंपनी के लोग हैं, जो यंत्र बनाने वाली एसोसिएशन है ये कंपनियों की उसके अध्यक्ष हैं पूना से, किसानों के प्रतिनिधि के रूप में मैं उसमें प्रतिनिधित्व करता हूं, इंश्योरेंस कंपनी के प्रतिनिधि हैं, लॉ मिनिस्ट्री से है, लेबर मिनिस्ट्री से है, बीआईएस के प्रतिनिधि हैं।
हम्म। जी जी। हम्म। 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 हम्म।
इस तरीके से पूरा विस्तार से छानबीन की जा रही है।
हम्म।
उसमें मीटिंग कई आयोजित हो चुकी हैं और अब एक कोर ग्रुप बना दिया गया है पांच लोगों का विशेष तौर से।
हम्म। हम्म। जी। जी।
ये सच्चाई है कि थ्रेसर मशीन और कुट्टी काटने की मशीन के सबसे ज्यादा घटनाएं हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
कुछ घटनाएं ट्यूबवेल में मोटर ऑपरेट करते समय पट्टे से भी चोट लगती हैं, कुछ घटनाएं हैं जो और छोटी-छोटी मशीनों से भी काम करने में चोट लग जाती है।
हम्म। जी।
तो किसानों को शिक्षित और प्रशिक्षण देने का सबसे बड़ी आवश्यकता है, लेकिन इसके साथ साथ मशीनों में भी सुधार करने की आज आवश्यकता है।
हम्म। हम्म।
और सबसे बड़ी जो परेशानी आए दिन होती है, जैसे अभी हमारे माँ और भाई ने बताया कि हाथ कट गया, ये पूरा हाथ गंवाना पड़ा, इस तरीके से रोजाना घटना है।
हम्म। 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 जी।
तो इनको किस तरह से चिकित्सा की व्यवस्थाएं हों और बीमे की व्यवस्था कैसे हो, क्या प्रधानमंत्री जी जो सुरक्षा बीमा की शुरुआत की गई है उसमें इसको जोड़ने की बात एक हमने मीटिंग में रखी है कि उसमें इसको शामिल करी जाए।
हम्म। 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 ठीक है। हम्म।
इसके अलावा यह है कि प्रदेश सरकारें देश में जो है किस तरह से, क्या मंडी बोर्ड जो है प्रदेश सरकारों के, उनको इसके लिए पैसा जो है वो मुहैया करें इन दुर्घटनाओं के लिए।
हम्म। हम्म।
कई तरीके की बातचीत इसमें हुई है।
जी कर्मवीर जी, मैं चाहूंगी कि आप बताएं कि सरकारी प्रयास जिस स्तर पर शुरू हुआ है तमाम, और बताया चौधरी साहब ने कैसे तमाम क्षेत्रों को इसमें जोड़ने की कोशिश की गई है ताकि कोई भी पहलू छूट ना जाए। ये प्रयास किस तरह से है और आप भी क्या चाहेंगे कि क्या कोई और पहलू है जिसे जोड़ा जाना चाहिए?
जी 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 जैसे अभी ये कृषि बीमा योजना चलाई है, हम जानते हैं उसी में किसान ये दुर्घटना बीमा भी जोड़ दी जाए।
जी। हम्म हम्म। अच्छा।
और जैसे अभी तक कृषि को अकुशल श्रेणी में रखा गया, अनस्किल्ड उसमें रखा गया, कृषि को स्किल्ड श्रेणी में रखा जाए, कुशल श्रेणी में रखा जाए।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म।
और दूसरा जो कि, किसान के साथ दुर्घटना खेत पे हुई, गांव में हुई, तो चिकित्सा सुविधाएं बहुत दूर हैं।
हम्म। जी।
अच्छे स्तर के जो हॉस्पिटल हैं, चिकित्सालय हैं, वो बहुत दूर दूर हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
जैसे आज भी एम्स की स्थापना रखी जा रही है गोरखपुर में, तो अभी तक भी आज़ादी के इतने साल बाद ग्रामीण अंचल में वो अच्छी सुविधाएं नहीं है कि उसमें बहुत देर हो जाती है और इतने में आदमी मर भी जाता है कभी कभी।
हम्म। हम्म। हम्म।
और दूसरा, गांव के जो संपर्क मार्ग हैं वो भी बहुत टूटे उटे, उनमें सुधार होना चाहिए।
जी।
तो दूसरी बात यह है कि कृषि को ये कुशल श्रेणी में रखा जाए और ये जो स्किल डेवलपमेंट के कुछ प्रोग्राम प्रधानमंत्री जी ने चलवाए केंद्र सरकार ने, इसमें कृषि को भी जोड़ा है कि उसमें किसान प्रशिक्षित होंगे और इससे किसान थोड़ा आगे बढ़ेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म। जी। हम्म। जी। और शुक्ल साहब, जी।
लेकिन फिर भी जिस तरीके से सड़कें बढ़ती जा रही हैं, दुर्घटनाएं तो होती हैं, लेकिन इसमें चिकित्सा और बीमे की मतलब अधिक से अधिक ये सहायता किसान और खेती मजदूर के लिए होनी चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म।
और ये वर्तमान में जो कानून का कुछ हो रहा है इसमें होना चाहिए।
बिल्कुल, तो चर्चाओं में कई बिंदु सामने आ गए हैं कि क्या कारण होते हैं और किस तरह से और परेशानियां आती है जब चिकित्सा सेवा उन्हें तुरंत मुहैया नहीं हो पाती है, चाहे बीमा या मुआवजे की जो राशि है वो नहीं मिल पाती है, और सरकारी प्रयास किस तरह से शुरू हो चुके हैं। इस चर्चा को हम आगे बढ़ाएंगे, लेकिन फिलहाल वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी हमारी ये चर्चा जारी रहेगी। तो क्यों मशीनें बनती मुसीबत, इस पर हम चर्चा करेंगे, बने रहें हमारे साथ।
हर गांव पर नजर, हर तकनीक पर पकड़, खबर मौसम की हो या हो हाट बाजार,
हम आपको दिखाएंगे देश की प्रमुख हलचल और खेती बाड़ी से जुड़ी सभी अहम खबरें।
देखते रहिए किसान समाचार रोजाना शाम सात बजे।
ब्रेक के बाद दूरदर्शन किसान के खास कार्यक्रम वाद संवाद में आपका फिर से स्वागत है। पहले भाग में आपने कृषि यंत्रों की चपेट में आने वाले हमारे अन्नदाताओं की बानगी देखी। तो क्यों मशीनें बनती मुसीबत, इस विषय पर वाद संवाद को आगे बढ़ाने से पहले आइए कुछ और भुक्तभोगी किसानों से बात करते हैं। जी।
पट्टे में चक्की के में आ जाएगी थी तो प्राइवेट इलाज करवाया हमने अपना, तो किसी ने कुछ नहीं लगाया, मैंने तो सहायता करी किसी ने कोई, बस।
अच्छा। हम्म। अच्छा। हम्म। सरकारी अस्पताल में गए या चिकित्सा में किसी तरह की मदद मिल पाई?
नहीं सर, नहीं नहीं कोई मदद नहीं मिल पाई।
हम्म। और क्या मुआवजे के लिए आपने कोई दरख्वास्त दी, कोई मुआवजा मिल पाया आपको?
नहीं नहीं कुछ नहीं मिला जी हमें।
जी।
जी, मेरा नाम सविता है, उदयपुर से।
हम्म हम्म।
मेरी भी मशीन में ही आई थी बाजू, किसी ने किसी की कोई मदद नहीं थी।
अच्छा, ठीक है। और कैसे ये दुर्घटना हुई? क्या आपकी तरफ से किसी तरह की लापरवाही हुई या क्या हुआ?
नहीं नहीं, अपने आप से नहीं।
अच्छा, क्या वो मशीन, किस मशीन की चपेट में आप आई और क्या उसे चलाने का कोई प्रशिक्षण मिला था पहले, आपको कोई जानकारी थी?
कुट्टी का कुट नहीं नहीं, कोई जानकारी नहीं थी, पट्टे में ही आ गई थी कुट्टी काटने की।
ठीक है। हम्म। बिल्कुल, तो देखा हमने कि किस तरह से किन परेशानियों से जूझना पड़ता है इन्हें। डॉक्टर तिवारी, फिर हमें बताएं कि क्या उपाय हो या क्यों ऐसा हो रहा है कि जो महिलाएं हैं और पुरुष भी जो किसान हैं वो इन मशीनों की चपेट में आ रहे हैं और ये मशीन सुरक्षित बनाया जाए, इसके लिए किस तरह के प्रयास किए जा रहे हैं?
देखिए, सबसे पहले तो ज़रूरी है कि मशीनों में जो मशीनों में अगर कोई कमी है तो मशीनों में कमी का हमको जानकारी होनी चाहिए।
हम्म। जी।
हमको जब पता पता होगा कि मशीन में क्या कमी है, उस कमी को हम दूर करने की कोशिश करेंगे।
हम्म।
लेकिन सबसे बड़ी समस्या है कि हमको ये जानकारी इकट्ठा करना ही सबसे मुश्किल काम है। हमने हमने खुद ही गांव में जा जा करके सर्वे किया है, किसानों से जानकारी इकट्ठा करी है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
उसमें हमको बहुत परेशानियां आई। किसान खुद ही बताने को तैयार नहीं होता है कि हमारे साथ दुर्घटना हुई।
अच्छा।
बहुत कन्विंस करने के बाद कि मतलब कि ये हम जो जो भी कर रहे हैं मशीनों में सुधार के लिए कर रहे हैं, आपके लिए कर रहे हैं, बहुत करने के बाद फिर जानकारी हमारे पास आती है कि किन कारणों से हुआ।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे आप यहाँ ज़्यादातर लोगों का देख रहे हैं कि जो ज़्यादा दुर्घटनाएं होती हैं कुट्टी काटने वाली मशीन में मशीन में हुई हैं।
हम्म। ठीक है।
वहाँ हम चारा डालते हैं तो जाहिर है कि चारा को अंदर अंदर जाना है।
हम्म।
अब वहाँ पे हमको सावधानी बरतने की ज़रूरत है कि हम जो है चारा के साथ साथ हमारा हाथ भी जा रहा है, हमको समझ में आना चाहिए ये बात।
हम्म। हम्म हम्म।
दूसरा क्या है कि हम लोगों ने कुट्टी काटने की मशीन के लिए काफ़ी उसमें सेफ्टी गैजेट्स उसमें लगाए हैं, सुरक्षा के उपाय लगाए हैं।
हम्म।
जैसे कि एक वार्निंग रोलर होता है जहाँ पे वो, वो हाथ आपका दब रहा है तो आपको पता होना चाहिए कि वार्निंग रोलर तक पहुँच गया है, तो हाथ आपका वहाँ तक नहीं जाना चाहिए।
अच्छा। हम्म।
एक किसान भाई ने हमको बताया कि पट्टे में आ गया, तो पट्टे में क्या है कि हम लोग ज़्यादातर कोशिश करते हैं कि जो भी निर्माता हैं मशीनों के, वो पट्टे को जाली से कवर करके दें।
हम्म।
जाली से कवर करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक जाली से कवर नहीं रहेगा, पट्टा वैसे खुला रहेगा, तो जाहिर है अगर हमारी गांव में बहनें, हमारी माताएं जो साड़ी वगैरह पहनती हैं, वो साड़ी वगैरह उसमें उलझेगी और कभी भी दुर्घटना हो सकती है।
जी। हम्म। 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 जी।
तो ये क्या थोड़ी सी सावधानी बरतने की ज़रूरत है।
हम्म।
और हम लोगों ने ये काफ़ी प्रचार प्रसार करने की कोशिश करी है कि जो भी जहाँ पे पट्टा चल रहा है, मशीन चल रही है, वहाँ पे जाली लगी हुई हो, वहाँ पे आदमी की पहुँच से वो पट्टा और पुल्ली जो है वो दूर हो।
हम्म। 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 हम्म।
और हमको मशीन पे काम करते समय सावधानी बरतना तो बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
थकान की हालत में कभी भी काम ना करें। आपका थकान है, आप पता चला नींद आ रही है, आप चारा उसमें डाले जा रहे हैं, आपका हाथ चला जाएगा अंदर।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये सब चीज़ें क्या है कि हमको खुद जो है थोड़ा सा उस पर मशीनों पर रहना पड़ेगा।
बिल्कुल।
और सबसे ज़रूरी है कि आपके साथ अगर दुर्घटना होती है तो जैसे हमारा संस्थान है, हम लोग लगे हुए हैं कि मशीनों को कैसे सुरक्षित बनाएं, तो हमको ये जानकारी मिले।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमको जानकारी जब तक नहीं रहेगी तब तक हम क्या सुधार करें मशीन में, कैसे हमको पता चलेगा क्या कारण है मशीनों में सुधार के लिए।
बिल्कुल जी। जी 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 बिल्कुल वाजिब बात कही आपने और वाद संवाद में इस विषय पर भी हम चर्चा करेंगे आगे, लेकिन इस चर्चा के सिलसिले को आगे बढ़ाए उससे पहले आइए देखते हैं ये रिपोर्ट।
तो हम।
ऐसी मशीनें जिनसे उपयोग के दौरान दुर्घटना का जोखिम होता है, उनसे सुरक्षा के लिए केंद्र सरकार ने साल उन्नीस सौ तिरासी में एक अधिनियम तैयार किया गया और इसे नाम दिया गया खतरनाक मशीन अधिनियम उन्नीस सौ तिरासी। इस कानून को लागू करना राज्य सरकारों की जिम्मेदारी है, लेकिन चिंता की बात यह है कि इसमें कुछ ही राज्यों ने रुचि दिखाई है। अभी तक केवल नौ राज्यों ने इस अधिनियम को लेकर कोई कदम उठाया है, लेकिन इसे लागू करने में राज्य सरकारें हिचकिचा रही हैं।
हालांकि कुछ सरकारें कृषि मशीनरी से होने वाली दुर्घटनाओं के शिकार बने लोगों को मुआवजा अवश्य दे रही हैं, लेकिन डीएमआर एक्ट के प्रावधानों को वे लागू नहीं कर रही हैं। और अब समय आ गया है कि इनमें सुधार किया जाए या फिर बदल ही दिया जाए। अधिनियम के वर्तमान संदर्भों में एक विसंगति ये है कि उसमें बच्चों की जो परिभाषा दी गई है वह सब सुसंगत नहीं रह गई है, जिसे अब मिसाल के तौर पर किशोर न्याय कानून में दी गई परिभाषा के अनुरूप होना चाहिए। जानकारों का कहना है कि इस अधिनियम के तहत नियुक्त होने वाले नियंत्रक या कंट्रोलर को कृषि इंजीनियर होना चाहिए। विशेषज्ञों का ये भी मानना है कि ट्रैक्टर ट्रॉली बनाने वाले लोग बीआईएस मानकों का पालन नहीं कर रहे, जिस वजह से दुर्घटनाएं हो रही हैं। कुछ राज्य स्टेट मार्केटिंग बोर्ड और बीमा कंपनियों के माध्यम से मुआवजा दे रहे हैं और ये भी पाया गया कि मुआवजे की राशि को लेकर पर्याप्त भिन्नता बनी हुई है। इससे ये साफ है कि ये खतरनाक मशीन अधिनियम उन्नीस सौ तिरासी अब समय अनुरूप नहीं रहा है और अब इसमें कुछ सुधार किया जाना अपरिहार्य हो चला है।
तो इस रिपोर्ट में देखा आपने कि किस तरह से उन्नीस सौ तिरासी का जो कानून है वो अब तक चला आ रहा है और उसमें कई ऐसी बातें हैं जो अप्रासंगिक हो गई है। चौधरी जी, मैं आपसे ही जानना चाहूंगी कि आप हमें बताएं कि ये कौन सी चीजें हैं इस कानून में जो अब अप्रासंगिक हो चुकी है।
देखिए, समय के साथ उन्नीस सौ तिरासी से लेके आज तक इतना लंबा सफर अभी तक हुआ है।
जी। हम्म हम्म।
जिस तरीके से घटनाएं, और सबसे ज्यादा घटनाएं चारा काटने की मशीन और थ्रेसर मशीन और पट्टा, तीन तरह से ये अलग-अलग चोट जो है आए दिन पूरे देश में लग रही है बड़े पैमाने पर।
हम्म। जी। हम्म। जी।
इनमें सुधार की आवश्यकता है।
हम्म।
इसके लिए जो मशीन बनाने वाली कंपनियां हैं उनको भी समझना होगा।
हम्म। हम्म।
जो पुराना तरीका चला रहा है। अभी तिवारी जी कह रहे थे कि जाली लगनी चाहिए पट्टे के पास जहां भी काम है, ये बात सही है कि जाली लगनी चाहिए, लेकिन किसी भी मशीन में किसी मोटर के साथ किसी पंप को फिट करते हुए जो उसकी दूरी में पट्टा चलता है वहां कोई जाली अक्सर अगर आप जाके देखेंगे तो नहीं लगी मिलेगी, खुले में पट्टा चलता है।
हम्म। हम्म। जी।
इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म हम्म।
कहना बहुत आसान है बंद कमरे में बैठकर ऑफिस में, लेकिन जब खेत में काम करता है किसान और उसका परिवार करता है, वो घर में काम करते हैं।
हम्म। हम्म।
अब जैसे अभी आपने देखा हाथ कैसे कटा, वो हाथ जब कटा जब वो चारा मशीन में अपना चारा काटने के लिए ऐसे लगा रही है तो हाथ चला गया।
हम्म। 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 जी जी।
लेकिन जो सेंसर की बात है, जो कहा है कि उसमें वो गिर जाएगा, रोक लेगा, ऐसा रुकता नहीं है, हाथ चला जाता है, पता नहीं लगता।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसी तरीके से थ्रेसर मशीन में जब गेहूं निकालने की मशीन है, धान निकालने के लिए, उस सब में भी हाथ ही जाता है।
हम्म।
तो सुरक्षा मानकों की जरूरत है।
जी।
प्रधानमंत्री कौशल कामगार योजना में मशीनों के प्रयोग करने के लिए, यहां तक कि ट्रैक्टर को चलाने के लिए ट्रैक्टर ड्राइवरों को भी ट्रेनिंग की व्यवस्था उसमें जोड़ा गया है, इसलिए जोड़ा गया है।
हम्म। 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 प्रशिक्षण की बात लगातार आ रही है चौधरी साहब।
प्रशिक्षण प्रधानमंत्री कौशल कामगार योजना में प्रशिक्षण देने के लिए इन तमाम कृषि की मशीनों के प्रयोग के लिए वो कार्यक्रम में जोड़ दिया गया है, विशेष रूप से जोड़ा गया है।
हम्म। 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 ठीक है।
अब इसमें सवाल ये होता है कि क्यों नहीं प्रदेश सरकारें जो हैं तत्काल चिकित्सा की व्यवस्था करने के लिए आगे आती।
हम्म। हम्म।
पहली बात, मशीनों में सुधार।
हम्म ठीक है। हम्म।
दूसरी बात, यदि दुर्घटना होती है तो प्रदेश सरकारें पूरी तरह से चिकित्सा मुहैया करें।
हम्म। हम्म।
तीसरी बात, जो पैसा मंडी बोर्डों में आता है प्रदेश सरकारों का, वो किसानों की उपज के ऊपर ही तो आता है, चाहे वो मंडी समिति से आता है, अनाज मंडी से आता है, कृषि मंडी से आता है, सारी मंडियों से जो पैसा आता है उसका प्रयोग कहाँ?
हम्म। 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 हम्म।
उसका प्रयोग सिर्फ मौज मस्ती के लिए अफसर और नेता मिलकर कर रहे हैं प्रदेश सरकारों में, क्यों नहीं किसानों के ऊपर उसको जो है सुधार के लिए। सही कहा करमवीर जी ने कि उबड़ खाबड़ रास्ते हैं, वहां ट्रैक्टर, आप और सुनिए, थ्रेसर मशीन ट्रैक्टर के पीछे लगी हुई है और वो कच्चे रास्ते में ऐसे जा रही है, लुढ़कती पुड़कती ये सब है, पहिए उसमें गिर, वहां गिर गई, गिर गए, जो आदमी बैठा था बीच में उसमें वो भी साथ गिर गया, दब गया मशीन के नीचे, पैर दब गया, पैर चला गया, हाथ दब गया, हाथ चला गया।
जी। हम्म। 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 हम्म।
ये इस तरीके की खतरनाक एक्सीडेंट हैं।
हम्म।
तो इनमें आज समय की आवश्यकता है। सरकार ने एक अच्छी कानून में बदलाव के लिए बड़े विस्तार से बात की। और फिर मैं आपसे कह दूं कि प्रदेश सरकारों को आगे आना पड़ेगा, वो पीछे हटती हैं इसमें।
हम्म। हम्म। शुक्ला जी को मैं चर्चा में जोड़ लूं। शुक्ला जी, आप मुझे बताएं कि जो प्रशिक्षण की बात आ रही है, जिसमें चौधरी साहब ने जोड़ा भी कि ये सरकार किसी तरह की कोशिश कर रही है, लेकिन अब तक उस स्तर पर प्रशिक्षण नहीं दिए जा रहे हैं जिसकी जरूरत थी, क्या ये दुखद परिस्थिति नहीं है? और फिर उन्नीस सौ तिरासी का जो कानून है वो लगातार चला आ रहा है, अब तक इस ओर कोशिश नहीं की गई कि इसे बदला जाए।
मैंने पहले आपको मैं ये बताया था कि जब हमारे देश में जब उदारीकरण का युग शुरू हुआ उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद से, तो ऐसा हुआ कि पहले से जो बना हुआ था कृषि सेवा प्रसार केंद्र, इसीलिए बनाया गया था कि नए बीज, नए मशीनरी, नया खाद, नई दवाइयाँ, इनके इनके बारे में किसानों को बतलाया जाए, इनको ट्रेनिंग दिया जाए।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन अफसोस की बात यह है कि उन जो वो जो केंद्र थे, जो एक्सटेंशन सर्विसेज थे, उनको धीरे धीरे डिलिबरेटली उनको बंद करते हुए चले आए और वो सिलसिला में पहले से शुरू हुआ और आज भी वो जारी है।
हम्म। जी। हम्म।
इसलिए मैं नई सरकार से निवेदन करूंगा और चौधरी जी के माध्यम से कि उस पार्टी और सरकार से कुछ ताल्लुक रखते हैं कि जितने भी वो कृषि सेवा प्रसार केंद्र बंद हैं, वो बोलने से नहीं होगा, ट्रेनिंग दिया जाए।
जी जी। हम्म। हम्म।
ये ट्रेनिंग लेने के लिए तो लखनऊ और पटना और चंडीगढ़ तो नहीं जाएंगे, पास में होना चाहिए, जिला में होना चाहिए, ब्लॉक में होना चाहिए, वो केंद्र खोले जाएं।
हम्म हम्म। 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 हम्म।
ज्यादा पढ़े लिखे किसान नहीं हैं, अशिक्षित हैं, अर्धशिक्षित हैं, उनकी व्यवस्था हो, उसके लिए टेक्निकल आदमी बहाल किए जाएं हर ब्लॉक पर, वो जा करके उनको ट्रेनिंग दे, उनको बताए।
हम्म। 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 हम्म।
स्प्रेइंग मशीन से भी बहुत सी दुर्घटनाएं होती है, जिससे दवाइयां छिड़कते हैं, उससे दवाइयां चली जाती है, अंदर चली जाती है।
जी जी। हम्म। बिल्कुल।
जो पट्टे से जो होता है वो तो होता ही है, और जो चारे के मशीन से या थ्रेसर मशीन से तो होता ही है, इससे भी होता है।
हम्म। हम्म।
ये जरूरी है करना। एक दूसरा, जो सभी लोग बतला रहे हैं कि उनको दवाइयां नहीं मिली, उनका इलाज नहीं हुआ और उनको मुआवजा नहीं मिला, इसके लिए मैंडेटरी होना चाहिए।
हम्म।
जैसे आपदा का है कि कहीं घर में आग लगता है तो ब्लॉक ऑफिसर की जवाबदेही है, तत्काल वो जा करके देख करके और उनको इमीडिएटली पहले कुछ पैसा देता है और बाद में बाकी क्लेम को निपटाता है।
हम्म। हम्म।
तो जहां ये दुर्घटनाएं होती है, आज तो कम्युनिकेशन का जमाना है, हर जगह मोबाइल है, वहां से इमीडिएटली जो ब्लॉक सेंटर है वहां से खबर होनी चाहिए, वहां से एम्बुलेंस जाना चाहिए, उनको प्रॉपर हॉस्पिटल में भर्ती किया जाना चाहिए, इमीडिएटली उनको मदद की जानी चाहिए।
हम्म। जी। हम्म। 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 हम्म।
जो पैदावार का को डबल करना है, किसानों के लिए हमें बहुत चिंता है, तो इस काम को करना चाहिए।
जी जी।
और हम निवेदन करना चाहेंगे चौधरी जी से कि अगर अन्य सरकारें नहीं सुनती है तो कम से कम प्रधानमंत्री जी के पार्टी की जितने सरकारें हैं कम से कम वो तो शुरुआत करके एक नमूना पेश करें ताकि दूसरी सरकारों पर हम दबाव बना सकें।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। जी। बिल्कुल, हम सबको भी यही उम्मीद रहेगी और इस कार्यक्रम में क्या का भी जो हमारा मकसद है वो ऐसा ही हो कि सारी बातें भी निकल कर आए।
ये हमारा निवेदन है।
चौधरी साहब, मैं चाहूंगी कि जो शुक्ल जी ने कहा है उस पर भी आप अपनी टिप्पणी दें। और साथ ही दो पहलू हैं, एक तो ये होता है कि भाई आ, कोई दुर्घटना का शिकार ना हो जाए, और दूसरी बार अगर दुर्घटना का शिकार कोई हो जाता है तो उसे उचित मुआवजा या चिकित्सकीय जो सुविधाएं हैं वो मुहैया हो, वो भी नहीं हो पाता। जैसे कि हमने यहाँ पर सुना भी किसानों से कि उन्हें वो मुआवजा भी नहीं मिल पाया है, तो ये कहाँ एक परेशानी आती है?
नहीं, देखिए, परेशानी की बहुत बड़ी बात है।
हम्म हम्म।
अभी तक तो मान लीजिए कोई स्कूटर या मोटरसाइकिल पर एक्सीडेंट होता था तो इंश्योरेंस कंपनी क्लेम देती थी।
हम्म हम्म।
उसी बात को विस्तार से विचार किया गया और प्रयास ये है सरकार का कि इसको इंश्योरेंस कंपनीज को बात की गई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इंश्योरेंस कंपनी जो पब्लिक सेक्टर की इंश्योरेंस कंपनी है उनके रिप्रेजेंटेटिव को भी कोर ग्रुप में रखा गया सब कमेटी में, और उनसे कहा गया है कि आप ऐसी योजना में आप इसको शामिल करिए जिससे किसान भी उसमें शामिल हो और यदि कोई दुर्घटना होती है तो उसको बीमे का हक मिले।
हम्म। जी। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
दूसरी बात यह है कि अभी शुक्ला जी ने सही कहा कि जो प्रसार का काम था, प्रचार का काम था, वो सब प्रदेश सरकारों ने बंद कर रखा है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
मैं इससे पूरी तरह सहमत हूं।
बिल्कुल।
केंद्र सरकार ने अपने सभी कृषि विज्ञान केंद्रों को यह निर्देशित किया है कि आपके सभी वैज्ञानिक अपने अपने जनपद में किसानों के साथ मिलकर पूरी जिम्मेदारी के साथ और प्रत्येक तरीके के मशीनीकरण हो या नए बीजों का प्रयोग हो या नए कीटनाशकों का प्रयोग हो, किस तरीके से करेंगे, क्या उनसे नुकसान हो सकता है, कैसे उनसे बचा जा सकता है, उस सब की जिम्मेदारी तय की है।
हम्म। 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 बिल्कुल।
वर्तमान कृषि विज्ञान केंद्रों को दिया गया और हर कृषि हर वैज्ञानिक को यह कहा गया कि आप एक एक गांव स्पॉन्सर करिए, शुरुआत है एक, और आप कोई भी गांव स्पॉन्सर कर लीजिए।
हम्म हम्म। हम्म। जी जी जी। हम्म हम्म।
ये तीसरी बात यह है कि चिकित्सा व्यवस्था जो है उसकी पूरी जिम्मेदारी सरकार वहन करे।
हम्म। हम्म।
सबसे पहली जरूरत तो मैं आपसे सहमत हूं शुक्ला जी कि तत्काल एम्बुलेंस जाए और उसको सही चिकित्सा के लिए सही व्यवस्था करे और सरकार उसको पूरा दायित्व निभाए।
हम्म। हम्म।
चिकित्सा का दायित्व सरकार का हो, बीमा कंपनी और बीमा में उसमें हो, और जो प्रधानमंत्री जी के नाम से जो नई बीमा योजना की शुरुआत है वो भी विचार कमेटी में किया गया कि उसमें इसको शामिल किया जाए जिससे उनको भी मुआवजा मिले।
हम्म। जी। हम्म। जी।
अब उसमें अलग अलग तरीके की समस्याएं हैं, कितना हिस्सा डैमेज हुआ है, हाथ चला गया तो बहुत बड़ी बात है, पैर चला गया पूरा जीवन के लिए एक बहुत दुखदाई घटना है और वो बहुत, और बच्चों के साथ घटनाएं होती हैं आए दिन।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। तो उसका आकलन उस प्रकार से हो। बिल्कुल। हम्म।
तो इसमें बीमे की, चिकित्सा की और मशीनों में सुधार की और प्रशिक्षण देने की, और मैं करमवीर जी ने एक सुझाव दिया है, करमवीर जी इसको स्किल्ड लेबर में ही गिना जाएगा, ऐसा प्रयास सरकार के द्वारा किया जा रहा है।
जी जी जी। हम्म। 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 जी। हम्म।
ये पांच सुझाव जो हैं इस।
ये दो बातें लेके मैं शुक्ल जी के पास भी आना चाहूंगी कि एक तो कि इसे असंगठित क्षेत्र माना जाता है, अगर ये संगठित क्षेत्र माना जाए तो किसानों को किस तरह से लाभ होगा, और दूसरी बात प्रदेश सरकार की भूमिका का जिक्र बार बार आता है और वाकई एक बहुत बड़ी भूमिका होती है प्रदेश सरकार की। उन्नीस सौ तिरासी का कानून है, ठीक है, कुछ उसमें अप्रासंगिक बिंदु हैं, लेकिन फिर भी एक कानून है, लेकिन उसमें भी रुचि कई प्रदेश सरकारों ने नहीं दिखाई है। ये जो रवैया होता है ये किसानों के लिए कितना घातक हो जाता है?
ऐसा है कि कृषि तो मुख्य तौर से राज्य का विषय है, तो राज्यों को उसमें दिलचस्पी लेना बहुत आवश्यक है उसके लिए।
जी। हम्म
लेकिन ऐसा होता है कि देश में जो ओवरऑल पॉलिसी, जो सर्वांगीण नीतियां चलती है, आम तौर से वही लागू होता है।
हम्म। जी।
इसीलिए मैंने कहा कि इतने पूरे राज्यों में, जिला जिला में प्रसार केंद्र खोले गए, इन्हीं सरकारों ने खोला, केंद्रीय सरकार की मदद से राज्य सरकारों ने खोला।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे बिरानवे के बाद इसको बंद कर दिया गया, एक एक करके धीरे धीरे धीरे। वो जमीन वही है, मौजूद है, सरकारी जमीन है, पड़ा हुआ है, उसमें कोई काम नहीं हो रहा है, सारा कुछ बंद कर दिया गया और सारे चीज प्राइवेट कंपनियों के हाथ में दे दिए गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो प्राइवेट में क्या होता है कि प्राइवेट वहीं जाएगा जहां उसको प्रॉफिट होगा।
अगर किसान का हाथ कट गया है और पैर कट गया है तो प्राइवेट कंपनी तब तक नहीं जाएगी जब तक उसको लाभ नहीं दिखाई देगा। इसलिए सरकार क्यों है, वेलफेयर स्टेट का मतलब क्या है?
हम्म।
सरकार को पहली जिम्मेवारी उसको लेना चाहिए। इंश्योरेंस कंपनी तो क्लेम जांचेगी, उसका सारा हिसाब करेगी, देगी।
हम्म।
इसीलिए मैंने कहा आपदा प्रबंधन की तरह जैसे ही घटना घटती है, पुराना जमाना नहीं है, एक मोबाइल फोन जाता है ब्लॉक सेंटर में, इमीडिएट एम्बुलेंस भेजिए, इमीडिएट उसको हॉस्पिटलाइज कीजिए और इमीडिएट उसको लमसम अमाउंट मदद कीजिए, जो उसका इलाज हो, जैसा चौधरी जी ने कहा, सारा खर्चा सरकार वहन करे।
हम्म। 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 हम्म।
उसके बाद इंश्योरेंस कंपनी जांच पड़ताल करके जो उसका क्लेम बनता है वो क्लेम दे।
हम्म। हम्म।
लेकिन सारा कुछ अगर उसके जिम्मे छोड़ दिया जाएगा तो और भी सर्वनाश होगा, और भी हमारा कृषि विकास के बदले सत्यानाश होगा, क्योंकि मशीनरी का प्रयोग ज्यादा से ज्यादा बढ़ेगा, इसको कोई रोक नहीं सकता है, और ज्यादा से ज्यादा दुर्घटनाएं घटेगी और ज्यादा से ज्यादा लोग परेशान होंगे।
हम्म। चलिए जी। हम्म। बिल्कुल, ज्यादा से ज्यादा मशीनरी का प्रयोग बढ़ रहा है। हम्म हम्म। जी, तो डॉक्टर तिवारी, मैं आपके पास ही आना चाहूंगी कि ज्यादा से ज्यादा मशीनरी का प्रयोग हो रहा है और आगे भी होगा, लेकिन कृषि में बाकी जो विदेश हैं जहां पे वहां पर जिस तरह से कृषि कार्य किए जाते हैं, क्या वहां भी स्थितियां ऐसी है? वहां के यंत्र किस प्रकार के हैं?
तो दूसरे देशों में जो है जहाँ दो तीन परसेंट लोग जो है खेती किसानी में लगे हुए हैं, उनकी सुरक्षा के लिए बहुत ज़्यादा लोग लगे हुए हैं और उस पर बहुत ज़्यादा पैसा खर्च किया जाता है।
हम्म हम्म। हम्म।
अपने यहाँ डायरेक्टरेट ऑफ सेफ्टी है लोग जो कि इंडस्ट्रियल सेफ्टी के लिए काम करती है, वहाँ पे तीन हज़ार करोड़ रुपए खर्च किए जाते हैं केवल 43 मिलियन वर्कर्स के लिए, जबकि हमारी खेती किसानी में 243 मिलियन लोग काम कर रहे हैं और यहाँ पे 100 करोड़ 50 करोड़ भी खर्च नहीं हो रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
सबसे बड़ी बात यह है। तो यहाँ पे चूंकि हमारा लोगों का इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा संख्या में लोग जो है खेती किसानी में लगे हुए हैं, तो जाहिर है कि संख्या तो उनसे ज़्यादा होगी।
हम्म। हम्म।
वहाँ पे क्या है कि दो परसेंट तीन परसेंट अमेरिका वगैरह में दो परसेंट तीन परसेंट ज़्यादा लोग इन्वॉल्व नहीं है खेती में, उनमें से किसी एक की जान जाती है, उसकी जान की कीमत बहुत ज़्यादा होती है, वहाँ पे उसकी कीमत समझा जाता है और गवर्नमेंट भी उसकी कीमत समझती है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो वहाँ पे क्या है कि हर तरह की ट्रेनिंग देना, किसानों को प्रशिक्षित करना, मशीनों को सुरक्षित बनाना भी वहाँ पे अच्छा है।
हम्म।
हमारे यहाँ क्या है कि मैन्युफैक्चरर्स का, जैसे कि शुक्ला जी बता रहे थे, हमारे यहाँ मैन्युफैक्चरर्स को अगर आप सेफ्टी जैसे कि डेंजर सब्सटेंस रेगुलेशन एक्ट है, इसमें जो आप पूछ रही थी, इसमें क्या है कि सबसे बड़ी समस्या तो यह है कि वो एक्ट कहता है कि जिस किसान के यहाँ एक्सीडेंट होगा उसको मुआवजा देना पड़ेगा।
हम्म। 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 जी।
और खेती किसानी वहाँ पे क्या है कि गांव में एक ताना बाना होता है, जो खेत काम करने वाला वर्कर होता है और जो किसान जिसके यहाँ वो काम कर रहा कर रहा होता है, वहाँ एक ताना बाना बना हुआ है।
हम्म। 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 हम्म।
कल को अगर ये किसान को मुआवजा देना पड़ा तो कल को वो उसको अपने यहाँ काम देना बंद कर देगा। तो इस ताना बाना को अगर हम रखना चाहते हैं तो हमको क्या, जैसे चौधरी साहब बोल रहे थे, हमको मंडी बोर्ड से मुआवजा दिलवाना चाहिए, न कि उस किसान की गर्दन पकड़े, न कि मैन्युफैक्चरर का वो करे।
जी। हम्म। हम्म। हम्म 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 हम्म।
तो हमको जो है मैन्युफैक्चरर्स जो हमारे हैं उनको भी हमको वो करना पड़ेगा कि भाई आप इस तरह की सेफ्टी, जैसे कि
क्या मानकीकरण का ख्याल रखा जाता है यहाँ पर?
नहीं रखा जाता, नहीं रखा जाता, बिल्कुल नहीं रखा जाता।
जी जी, ये बहुत बड़ी समस्या है।
जैसे कि थ्रेसर में हुआ या चैफ कटर जो इन लोग कुट्टी काटने की मशीन में बोल रहे हैं, हमारा बी I S standard जो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड है वो कहता है कि 90 सेंटीमीटर उसकी पतनाली होनी चाहिए, 45 सेंटीमीटर तक ऊपर से कवर होना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
अगर 45 सेंटीमीटर तक कवर है तो जाहिर है कि वहाँ हाथ नहीं पहुँच पाएगा आसानी से, लेकिन ऐसा नहीं होता।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
आप बहुत से देखेंगे कि ऊपर जो है 20 सेंटीमीटर भी कवर नहीं होता है, 90 सेंटीमीटर उसकी लंबाई नहीं होती है।
हम्म। हम्म।
उसका साइज हमारे 35 स्टैंडर्ड है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड के 35 स्टैंडर्ड केवल सेफ्टी पे और मशीनों की सेफ्टी पे बने हुए हैं, लेकिन कोई भी मैन्युफैक्चरर हमारे देश में जो है बहुत कम मैन्युफैक्चरर्स हैं जो कि इसको फॉलो करते हैं।
हम्म। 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 जी।
और ज़्यादातर स्टेट गवर्नमेंट में आप देखेंगे जो मशीनें सप्लाई हो रही हैं किसानों को सब्सिडी में, वो वही उसी तरह की मशीनें सप्लाई हो रही हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। बहरहाल इस पर हमारी चर्चा चलती रहेगी। कार्यक्रम में वक्त हो चला है एक और छोटे से ब्रेक का, बने रहें हमारे साथ।
क्या है फसलों का ताजा हाल, कैसे हो इनकी सही देखभाल, बीज और खाद की कैसे हो सही पहचान, जानिए विशेषज्ञों के साथ। देखिए खेत खलिहान, सोमवार से शुक्रवार सुबह सात बजे दूरदर्शन किसान पर।
ब्रेक के बाद दूरदर्शन किसान के खास कार्यक्रम वाद संवाद में आपका फिर से स्वागत है। तो क्यों मशीनें बनती मुसीबत, इस विषय पर वाद संवाद को आगे बढ़ाने से पहले आइए देखते हैं एक रिपोर्ट।
जो कामगार कृषि क्षेत्र में काम करते हैं उन्हें असंगठित श्रमिक के रूप में देखा जाता है, इसीलिए उन्हें वे लाभ नहीं मिल पाते जो संगठित क्षेत्र के श्रमिकों को मिलते हैं। इसमें दूसरी चुनौती ये है कि कृषि राज्य सूची का विषय है, इसलिए केंद्र सरकार जो अधिनियम नियम बनाते हैं उनके अनुपालन की जिम्मेदारी राज्य सरकारों की होती है। ये पाया गया है कि कृषि क्षेत्र में होने वाली दुर्घटनाएं किसी अन्य क्षेत्र से होने वाली दुर्घटनाओं से अधिक हैं, इसलिए इसे ध्यान में रखा जाना चाहिए। यानी औद्योगिक क्षेत्र से कहीं अधिक दुर्घटनाएं कृषि क्षेत्र के उपकरणों के कारण हो रही हैं, इसलिए ये क्षेत्र कहीं अधिक समय और संकल्प शक्ति की मांग करता है। दरअसल हमें एक ऐसी प्रणाली विकसित करनी होगी जिसके माध्यम से नियमित तौर पर ऐसी दुर्घटनाओं पर नजर रखना सरल हो सके। हमें प्रत्येक दुर्घटना को प्रकाश में लाना होगा और उसके कारणों, उचित मुआवजे और दोषी को समुचित दंड देने की दिशा में काम करना होगा। हमें ऐसे उपकरणों का विकास करना होगा जिससे लोगों को किसी भी तरह के नुकसान से बचाया जा सके, ताकि कामगार अधिक सुरक्षा और विश्वास के साथ खेती और उससे जुड़े कार्यों को संपन्न कर सकें।
ये ध्यान रखा जाना चाहिए कि मशीन का डिजाइन भारतीय मानक ब्यूरो यानी कि बीआईएस मानकों के अनुरूप हो। बीआईएस युक्त मशीनों से कामगारों की अधिकतम सुरक्षा संभव हो सकती है। साथ ही हमें ये देखना होगा कि हमारे मानक अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठनों के नियमों के अनुरूप हों।
जी हाँ, तो अभी आपने ये रिपोर्ट देखी और देखा कि क्या कुछ इस दिशा में होना चाहिए, लेकिन जो किसान हैं वो क्या सोचते हैं इस बारे में या उनके क्या सवाल है हमारे यहाँ पर मौजूद विशेषज्ञों से, आइए उनसे जानते हैं। जी, क्या सवाल पूछना चाहेंगे आप?
देखिए, यहाँ दो तीन बातों पर चर्चा हो रही है कि मशीनरी सुरक्षित हो और कृषि राज्य का राज्य की सूची का मामला है।
हम्म हम्म। जी।
तो मेरा कहने वाला ये है कि मशीनरी सुरक्षित होने से या प्रशिक्षण देने से दुर्घटनाएं कम तो हो सकती हैं पर बंद नहीं हो सकती।
हम्म। ठीक है।
फॉर एग्जाम्पल, जैसे रूटावेटर बनाया ट्रैक्टर के पीछे जुताई करने के लिए, वो पूरा कवर्ड है, लेकिन उसके बावजूद भी डेथ है, दुर्घटनाएं हुई हैं रूटावेटर से भी, जो प्रैक्टिकली है।
हम्म। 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 हम्म।
हैरो है ट्रैक्टर के पीछे चलने वाली, कभी कभी आदमी उस पर बैठ जाता है जब सूखा खेत होता है, तो उसमें प्रशिक्षण क्या करेगा?
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर अचानक झटका लग गया, कोई बात होगी तो गिर गया, उसकी टांग कट गई, हाथ कट गया वहां उस टाइम पे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मेरा कहना यह है कि दुर्घटनाएं कम तो हो सकती हैं लेकिन बंद नहीं हो सकती खेती में।
ठीक है।
तो अभी डॉक्टर साहब कह रहे थे कि वर्तमान सरकार किसानों के लिए बड़ी बारीकी से सब बातों पर ध्यान दे रही है।
हम्म।
मैं इस बात से पूर्णतः सहमत नहीं हूँ।
हम्म।
अभी सातवें वेतन आयोग में तेईस परसेंट वेतन लोगों के बढ़ाए, एक लाख करोड़ रुपए की व्यवस्था केंद्र सरकार ने की है। इसी तरीके से किसानों के लिए जैसे उत्तर प्रदेश सरकार दुर्घटना बीमा किसान के साथ सांप काट खाए, बिजली पकड़ ले, कोई मर्डर हो जाए, तत्काल पांच लाख रुपए देती है, अलग से उसका बजट है। इसी तरीके से केंद्र सरकार की भी जिम्मेदारी होनी चाहिए। उसके लिए एम्बुलेंस की बात है, ब्लॉक स्तर पर कितनी एम्बुलेंस खड़ी हो सकती हैं? मान लिया दस गांवों में पचास दुर्घटनाएं हो गई तो पचास एम्बुलेंस कहां से आएंगी?
हम्म।
आदमी तत्काल अपने अनुसार जाएगा। उस जिस तरीके से सरकारी कर्मचारी कहीं भी इलाज कराए उसके तरफ स्टोर के बिल लगते हैं, डॉक्टर की फीस के बिल लगते हैं।
हम्म।
इसी तरीके से किसान के लिए व्यवस्था होनी चाहिए, उसका पेमेंट हो, तत्काल फंड की व्यवस्था हो केंद्र सरकार की तरफ से।
बिल्कुल, तो इस व्यवस्था के बारे में आइए जवाब ले लेते हैं। जी चौधरी साहब, जो सवाल पूछा है और एक तरह से राय है इनकी कि एक अलग से बजट हो किसानों के लिए।
जो भी दुर्घटनाएं मशीनों से होती हैं कृषि क्षेत्र में काम करने पर, तो किस तरह से पीड़ित को दुर्घटना की बीमे की राशि मुहैया की जा सके, उसी पर विचार हो रहा है।
हम्म।
कोई रास्ता उसका निकालने की बात है कि क्या रास्ता हो कि दुर्घटना जैसे ही हो उसको बीमा पीड़ित को मिल सके।
हम्म। हम्म।
उसके लिए ये भी एक सवाल है कि उसकी राशि जो है दुर्घटना बीमा की जो पॉलिसी होगी उसमें कितनी धनराशि किस प्रकार की दुर्घटनाओं के लिए तय की जाए, और फिर बीमा कंपनी फिर उसमें यही कहेंगे कि हमारा ये दुर्घटना बीमा का ये तरीका।
हम्म। हम्म।
बेहतर ये है, मेरा सुझाव ये है कि जो प्रधानमंत्री जी की बीमा योजना है उसमें इसको जोड़ा जाए और उसमें जोड़ने से ये होगा कि दुर्घटनाओं को उसमें कैटेगराइज करना पड़ेगा अलग अलग किस्म से, कृषि की दुर्घटनाओं को अलग अलग करना पड़ेगा और उसका बारह रुपये साल का कुल है इकट्ठा, कोई बड़ी बात नहीं है, दो सौ रुपये इकट्ठा कर दे तो पूरा आजीवन हो जाता है, तो वो दो लाख रुपए की बीमे की राशि हो सकती है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
एक और भी है, जिस तरीके से ये फर्टिलाइजर कंपनी है इफ्को है, उन्होंने कहा कि जो हमारा खाद प्रयोग करेगा वो उसका बीमा राशि जो एक लाख रुपए इफ्को अपनी तरफ से कोई तरीके।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक सवाल बहुत सही आया है कि पेस्टिसाइड को स्प्रे करते समय शुक्ला जी ने कहा बहुत सारा वो सांस में चला जाता है, बेहोश हो जाता है आदमी, फेफड़े की प्रॉब्लम हो जाती है, वो भी दुर्घटना है।
जी जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसके लिए भी बातचीत हो रही है, विचार हो रहा है कि इस तरीके से यदि किसी को भी काम करते समय कोई दुर्घटना घटती है, चाहे वो बिजली का करंट लगने से घटती है, और सांप की जो दुर्घटना खेत में काम करते समय वो भी एक दुर्घटना है, तमाम और भी कई सारी चीजें हैं।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म।
तो रोटावेटर की बात कही, हैरो की बात कही, देखिए जब हम मशीनीकरण की बात करते हैं तो मशीनों को सुरक्षित रूप से बनाया जाना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन अभी जो कहा कि हैरो के ऊपर बैठ जाते हैं, अब हैरो पे बैठने पे और जब हैरो चलती है खेत में तो उसमें अगर आदमी गिर जाएगा, चोट लगेगी, तो वो दुर्घटना तो है, लेकिन वो दुर्घटना के लिए किसी व्यक्ति को जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम उसको भी नहीं कह सकते जो व्यक्ति उस पर बैठा है।
हम्म। हम्म।
बैठने के लिए ये भी सोचते हैं कि हैरो पे बोझ पड़ेगा, बोझ पड़ेगा तो वो गहरी जुताई करेगी, उद्देश्य वहां भी बहुत साफ है किसान का, लेकिन उसमें व्यवस्था वही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
चिकित्सा व्यवस्था की बात यह है जबीर जी कि जो आपने कहा कि बिल की व्यवस्था है वो हेल्थ पॉलिसीज है, वो पॉलिसीज अलग किस्म की हैं, उनको कृषि के क्षेत्र में नहीं जोड़ा जा सकता।
हम्म। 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 हम्म।
ये तो जो प्रधानमंत्री बीमा योजना, फसल बीमा योजना है, उसी में फसल बीमा योजना में इसको जोड़ने की बात हमने रखी है कि उसमें इसको जोड़ा जाए दुर्घटनाओं को भी, और दुर्घटनाएं उसी में जोड़ेंगे तभी एक रास्ता होगा।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
लेकिन चिकित्सा की जो बात है, इतना भारी बजट केंद्र सरकार प्रदेश सरकारों को देती है, मुफ्त दवाई के लिए तमाम हेल्थ मिनिस्ट्री के बजट होते हैं, वो किसके लिए है?
जी जी। हम्म। हम्म। हम्म।
अगर प्रदेश सरकारें ये भी जिम्मेदारी नहीं अदा करेंगी तो वो बजट किसके लिए?
जी जी। जी।
साठ फीसदी से ज्यादा लोग आज भी चौसठ फीसदी ज्यादा लोग गांव में रहते हैं, उनके लिए अगर चिकित्सा व्यवस्था मुहैया नहीं करेंगे।
बिल्कुल। हम्म। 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 बिल्कुल, तो प्रदेश सरकार की तो भूमिका है ही, इस पर हम चर्चा कर रहे हैं। शुक्ला जी, आप कुछ जोड़ना चाह रहे हैं इस पे?
हाँ, मैं ये जोड़ना चाहता था कि <clears throat> वो, वो किसान ने जो उन्होंने एक सवाल ठीक ही किया है कि दुर्घटना हो जाती है तो तत्काल चिकित्सा चाहिए, तो बगल में जो भी है, हेल्थ सेंटर हो, प्राइवेट डॉक्टर हो, नर्सिंग होम हो, पहले तो उनको वहाँ जाना पड़ेगा और वो जो स्लिप देगा उसको गवर्नमेंट को मान्यता देनी पड़ेगी।
हम्म। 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 जी। हम्म। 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 हम्म।
लेकिन उसके साथ साथ ये होना चाहिए कि जो सरकारी अधिकारी, जो भी नोडल अफसर हों ब्लॉक में, उनको सूचना दी जाए, उसको देखें और कहीं अगर बेहतर इलाज हो सकता है तो उनकी जिम्मेदारी हो।
हम्म। हम्म। जी।
तीसरी बात जो डॉक्टर साहब ने कहा कि सरकार ने एक बनाया है कमेटी, कोर कमेटी, जो इस कानून में क्या सुधार किया जाए, तो इस सरकार के दो साल से ज़्यादा समय बीत गया, फिर कोर कमेटी रिपोर्ट देगी, फिर वो एक ड्राफ्ट होगा और उसके बाद वो एक्ट बनेगा, तब तक हो सकता है कि पाँच साल का पीरियड खत्म हो जाए।
ठीक है। जी। हम्म। हम्म।
उस पर मुझे कुछ नहीं करना, वो तो प्रोसेस है।
जी।
लेकिन ऑर्डिनेंस तो हो सकता है।
हम्म।
किसान की जमीन लेने के लिए लगातार तीन ऑर्डिनेंस हुआ।
हम्म।
चौधरी जी ने भी शायद उसका विरोध किया, सपोर्ट किया, मुझे नहीं मालूम, उस इतिहास में नहीं जाना चाहते।
हम्म। हम्म।
एक ऑर्डिनेंस तो सरकार तत्काल निकाले, नहीं सरकार नहीं सर नहीं, बस एक ही एक ही इसमें ऐड करते, एक ऑर्डिनेंस ये निकाले कि जैसे ही दुर्घटना होती है तो जैसे आत्महत्या के लिए रिलीफ मिलता है, अगर उसमें कोई मर जा, कोई अगर किसी की मृत्यु हो जाती है तो तत्काल उसको दस लाख रुपया मिले, या पार्शियल अपंग होता है उसको पांच लाख रुपया मिले, तत्काल उसको मिले।
चलिए, आपका ये सुझाव रहा कि ऑर्डिनेंस निकाले, इसके साथ मैं किसानों का एक सवाल और ले लूंगी। जी जी। हम्म। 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 हम्म।
और जो इंश्योरेंस के साथ कैसे जोड़ा जाए इसको तय करना पड़ेगा।
ठीक।
प्राइवेट कंपनियां बिना प्रीमियम लिए इंश्योरेंस नहीं देगी, उसका प्रीमियम कौन देगा?
हम्म हम्म हम्म। जी जी जी। चलिए, तो उसके लिए पहल हो रही है, सरकार कई तरह की कोशिशें कर रहे हैं, इसके परिणाम का हम इंतजार करें।
सरकार देगी या किसान देगा? लेकिन और ऑर्डिनेंस तत्काल निकाले रिलीफ देने के लिए, तत्काल, बाद में एक्ट बनाए।
जी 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 बिल्कुल, वक्त की कमी है तो जो हमारे किसान यहाँ पर मौजूद हैं, मैं चाहूंगी कि उनके सवाल आ जाए। जी
मैं जानना चाह रहा हूँ, डॉक्टर साहब से जानना चाहता हूँ कि जैसे हम किसान ट्वेल्व वगैरह अपनी प्राइवेट बोर लगा लेते हैं और उस मोटर में अगर अर्थिंग की वजह से करंट उतर आए या कोई अंग भंग हो जाए हमारा, तो उसके प्रति जिम्मेदारी और जवाबदेही किसकी बनती है?
जी चौधरी साहब।
ये दुर्घटना है, आ, लेकिन इसमें साथ साथ जो अर्थिंग की बात है और करंट आने की बात है, करंट कई तरीके से आ सकता है।
हम्म। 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 जी।
करंट बरसात के मौसम में होता है, पानी नमी की वजह से भी करंट आता है, लेकिन यदि कोई दुर्घटना घटती है तो उसकी चिकित्सा व्यवस्था की पूरी व्यवस्था होनी चाहिए और यदि अंग भंग होता है या मृत्यु हो जाती है तो उसको भी मुआवजे की व्यवस्था बीमा में करने की बात जो है उचित है और मैं इस बात को अपनी तरफ से रखूंगा।
हम्म। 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 जी।
ऑर्डिनेंस की बात कही शुक्ला जी, वो बिल्कुल उस स्टेज में आ चुका है, ये अभी तो एक वर्ष भी नहीं हुआ है और प्रदेश सरकारों की तरफ से जो देर हुई वो हुई।
हम्म।
अब तो सिर्फ ये है कि छोटा ग्रुप तय करेगा कि बीमा कंपनी किस तरीके से सहयोग करेगी और प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में दुर्घटना को भी जोड़ना है, ये एक सुझाव आ गया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इमीडिएट रिलीफ क्यों नहीं दिया जा सकता?
इमीडिएट रिलीफ मैंने कहा कि उसी पर हम कर रहे हैं कि जो बीमा योजना है उसी में इसको जोड़ने की बात है।
हम्म हम्म। ठीक।
और जहां तक कुशल कामगार की बात है वो जोड़ दिया गया है।
हम्म।
मैं आपको ये स्पष्ट कर देता हूं कि उसे प्रधानमंत्री कुशल कामगार योजना में इसको जोड़ दिया गया सुझाव आने के बाद, और ये उसमें ट्रेनिंग प्रोग्राम चल रहे हैं।
जी जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और मैं सभी से देश में तमाम अपने भाइयों से निवेदन करता हूं कि प्रधानमंत्री कौशल कामगार योजना में ट्रैक्टर ड्राइवरों से लेके और कृषि यंत्रों की जो ट्रेनिंग के कार्यक्रम हैं उसमें आप नौजवान हैं उसमें भागीदारी लें, अच्छे तरीके से सीखें और जिससे आगे कोई दुर्घटना ना हो और सब सुरक्षित रहें।
जी। जी। हम्म हम्म।
और साथ ही मैं देश में तमाम कृषि यंत्र बनाने वाली कंपनियों से भी यह आग्रह करता हूं कि वो जो मानक हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर के उनको अपनाने की कोशिश करें, जिससे
हम्म। जी जी। जी। बिल्कुल। ये तो सरकारी प्रयासों की बात हुई। कर्मवीर जी, मैं चाहूंगी कि आप किसानों की तरफ से अब अपने कोई अंतिम टिप्पणी दें इस पूरे मसले पर।
जी जी जी।
जी।
मैं ये कहना चाहूँगा, जो खेती मजदूर किसान के यहाँ काम करता है जी और उसके साथ दुर्घटना हो जाए, वो किसान पर मुकदमा ठोक देता है और तुरंत एफआईआर होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
किसान कहाँ से दिए बताइए? कई लाख रुपए कृषि तो इस देश में वैसे भी घाटे का सौदा है।
हम्म।
आज़ादी के सात दशक होने जा रहे हैं, आज तक कृषि को अपना लाभकारी मूल्य नहीं मिला किसान को, और किसान कई मामलों में वो बर्बाद हो जाता है, उसकी जमीन तक बिक जाती है।
हम्म। हम्म।
तो जो मजदूर किसान के यहाँ घायल होया या वो उसे दुर्घटना से उसका हाथ पैर कटा, उसका बोझ सरकार वहन करे, किसान नहीं।
हम्म। ठीक है। जी। ठीक है।
दूसरा राज्य का विषय है जी, राज्य कह देता केंद्र मदद नहीं कर रही, केंद्र के राज्य राज्य लागू नहीं कर रहा, किसान और कृषि बीच में दलदल में फंस रहे हैं।
हम्म। हम्म।
ये समवर्ती सूची में होनी चाहिए कृषि, ना राज्य भागे ना केंद्र भागे अपनी जिम्मेदारी से।
बिल्कुल, कई बार ऐसी चलिए, ये परिस्थितियां तो है इस संघीय ढांचे में कि जो किसान है उसका हित कई बार अनदेखा हो जाता है केंद्र और राज्य सरकार के सिलसिला में।
सत्तर साल में खेत मजदूरों के लिए एक केंद्रीय कानून नहीं बना।
जी। हम्म।
सत्तर साल में न उस सरकार ने न इस सरकार ने खेत मजदूरों के लिए आज तक कोई कानून नहीं है।
हम्म। चलिए। बिल्कुल, माफ कीजिएगा वक्त की कमी है, मैं अंतिम टिप्पणी डॉक्टर तिवारी से ले लूं इस पूरे मसले को लेकर।
आप एक ठीक है, ठीक है, ठीक है, इसको भी आप नोट कर लीजिए चौधरी जी।
जो समस्याएं हैं वो सब आ चुकी है और किस तरह की पहल हो रही है ये भी आपने सुना है। अंतिम टिप्पणी मैं आपसे चाहूंगी।
मैं सब, सबसे ज़्यादा जो हमने पहले भी बताया है, मशीनों में सुधार के लिए हमको उसमें जो कारण है दुर्घटनाओं के, उनकी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। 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 ठीक है।
मैं तो चाहूँगा गवर्नमेंट कुछ इस तरह की व्यवस्था करे जिससे ग्राम पंचायत लेवल पर जो भी काम है, क्योंकि हम लोगों के साथ सबसे बड़ी परेशानी जो आई है यही दुर्घटनाओं के बारे में जानकारी इकट्ठा करना बहुत मुश्किल काम है।
हम्म। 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 हम्म।
तो पंचायत स्तर पे होने वाली दुर्घटनाओं का रिकॉर्ड रखा जाए, किन कारण से हुई, क्या परिस्थितियां थी, मशीन जिम्मेदार थी कि आदमी सो रहा था कि वो थका हुआ था, क्या कारण था, वहाँ पे लाइट की व्यवस्था सही नहीं थी, ये सब चीज़ें जो है वहाँ पे रिकॉर्ड हो।
जी जी। हम्म। हम्म। जी।
क्योंकि बाहर के देशों में क्या है कि अगर एक दुर्घटना होती है तो पूरी उसकी विवेचना होती है, इंडस्ट्री में कोई कोई दुर्घटना होती है उसकी पूरी विवेचना होती है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
यहाँ पे हम लोग तो पेपर में, हम लोगों ने पेपर में भी जानकारियाँ इकट्ठा करने की कोशिश करी, गाँव-गाँव में जा करके भी इकट्ठा करने की कोशिश करी।
हम्म।
हम लोगों ने ये देखा कि हम लोगों ने जो पाया वो मतलब टिप ऑफ आइसबर्ग जो कहते हैं वो है एक तरह से थोड़ा सा हमको दिखाई दे रहा है।
हम्म। हम्म।
यहाँ पांच लोगों को बैठा देने से नहीं है, अब यह वो बहुत ज़्यादा संख्या है, वो हम लोगों को दिख नहीं रहा है वो, लेकिन उसकी जानकारी कहाँ से मिले, क्यों, क्या हमको कैसे पता चले कि मशीन में क्या सुधार करना है।
हम्म। हम्म। ठीक है, बिल्कुल। हम्म।
अगर वो जानकारी हमारे तक आ जाती है तो हम मशीन को सुधार कर लें।
बिल्कुल, तो ये जानकारी भी निकल कर आए ताकि सुधार हो। तो इस कार्यक्रम के दौरान जो मशीनों से दुर्घटनाएं हो रही है इसके कई कारण भी निकल कर आए और कई सुझाव भी निकल कर के आए हैं और सरकार पर जो है वो उम्मीद की आस सबकी टिकी हुई है कि सरकारी पहल हो। और ये अच्छी बात भी है कि सरकारी पहल शुरू भी हो गई है इस दिशा में और कमेटी का निर्माण भी, गठन भी कर दिया गया है। बस उसके अच्छे परिणामों का इंतजार हम सबको है। तो क्यों मशीनें बनती मुसीबत, इस विषय पर वाद संवाद में आज बस इतना ही। कार्यक्रम के लिए समय निकालने के लिए आप सभी किसानों और मेहमानों का बहुत बहुत आभार। हम उम्मीद कर सकते हैं कि आने वाले समय में यंत्रों के जरिए खेती किसानी ज्यादा सुरक्षित होगा। इस कार्यक्रम वाद संवाद में अगले सप्ताह एक नए विषय और नए तेवरों के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार।